तो वो कह रहे हैं कि अब अमेरिका से वो पूछते हैं कि आपकी डेमोक्रेसी कहाँ पे है, आपके इंसानी हकूक कहाँ पे हैं।
ग्लोबल साउथ है जिसकी जो ओपिनियंस है या जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो वेस्टर्न वर्ल्ड से डिफरेंट है।
मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूं कि इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात होने चाहिए, बॉर्डर्स खुलने चाहिए।
एक तो 2 दिन पहले जो रिपोर्ट आई थी इंडिया के ह्यूमन राइट्स पे, उस पर इंडिया जो है वो गर्म हो गया कि जनाब ये क्यों किया जा रहा है और कैसे किया जा रहा है।
क्योंकि इंडिया और जापान जो है वो डेमोक्रेसीज हैं, लेकिन वो अपने एक प्राउड कल्चर में जो वो ये कहते हैं कि हम वेस्टर्न वर्ल्ड ऑर्डर का हिस्सा नहीं है, क्योंकि उनकी बहुत सारी वैल्यूज जो है वेस्ट से मिलती हैं, जिसकी वजह से वो उसके बेनिफिशरी भी बहुत हैं।
हम भिखारी हैं और भिखारियों की कोई चॉइस नहीं होती।
इंडिया के ऊपर अमेरिका उस तरह सैंक्शंस नहीं लगाता जिस तरह रशिया के ऊपर लगाता है या इवन चाइना के ऊपर। Why? Because India is a democracy. India एक डेमोक्रेसी है।
वो बात कर रहे हैं कि जनाब हम ये पाकिस्तान का आज़ाद कश्मीर भी लेंगे।
कि आप कश्मीर के मसले पर गुफ्तगू को, पेशरफ्त को, जो एक बर्फ़ जमी हुई है उसे आहिस्ता आहिस्ता पिघलाएं और उस बर्फ़ के पिघलने के साथ साथ जो इकोनॉमी है, जो ट्रेड है, जो तिजारत है भारत के साथ, जो पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट है, उसको ओपन कर।
दोस्तों, अभी कुछ समय पहले अमेरिका ने ह्यूमन राइट को लेकर एक रिपोर्ट निकाली, जहां पर वो पूरी दुनिया को लेक्चर दे रहे थे कि किस प्रकार से ह्यूमन राइट होने चाहिए, यानी कि उनके हिसाब से, वेस्टर्न कंट्री के हिसाब से जो है ना दूसरे देशों को किस प्रकार से रहना चाहिए। अब क्या हुआ है कि अमेरिका के अंदर जो है ना इसराइल फ़लस्तीन जो विवाद चल रहा है उसको लेकर वहाँ पर प्रदर्शन हो रहे थे, तो अमेरिका के अंदर देखा गया कि काफ़ी ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। तो अब इसको लेकर भारत ने भी जो है ना अमेरिका को ना उसको पूरी तरीके से बताया है कि भैया दूसरों को लेक्चर देने से पहले अपने घर में देखो कि अपने घर में क्या हो रहा है। तो इसको लेकर पाकिस्तान का मीडिया किस प्रकार से डिस्कस कर रहा है वो हम देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अब इंडिया ये कह रहा है अमेरिका को कि जो जमहूरियत होती है, जो डेमोक्रेसी होती है, उसको जज किया जाता है कि वो घर में कैसी है और बाहर कैसे है। ये नहीं कि बाहर आप जो है वो प्रोटेस्ट करने वालों को और बाकी ममालिक को लेक्चर दें और घर में आप जो हैं वो खामोश हो जाएं। ये एक जिसे वो कहते हैं ना है एक बिल्कुल क्वेश्चन मार्क है। और इसके लिए मेरा ख्याल है जो इंडियंस हैं वो माफ़ अब नहीं करेंगे स्कोर सेटल करने में। हर एक जो इंडिया के अंदर ओपिनियन मेकर है, इवन एट सम टाइम कुछ टेलीविज़न स्टेशंस वाले भी हैं, वो भी इन चीज़ों में लगे हुए हैं। सो अमेरिका और यूरोप के अंदर और वेस्ट के अंदर जो लिबरल कॉन्स्टिट्यूएंसी वेस्टर्न मुल्कों ने बना ली हुई है और जिसकी बेस के ऊपर वो पूरी दुनिया को लेक्चर देते थे कि भाई आपके इंसानी हकूक़ ख़राब है, आपकी ये ख़राब है, तो वो कह रहे हैं कि अब अमेरिका से वो पूछते हैं कि आपकी डेमोक्रेसी कहाँ पे है, आपके इंसानी हकूक़ कहाँ पे हैं। सो ये जो अब दुनिया के तमाम बड़े न्यूज़पेपर्स लफ्ज़ यूज़ कर रहे हैं जेनोसाइड इन गज़ा, ठीक है जी, कि ये गज़ा के अंदर जेनोसाइड हो रहा है। और आज वो आज इंडियंस ने भी इसके ऊपर कमेंट करना शुरू कर दिया कि जी इंडिया अमेरिका की जो रिपोर्ट्स हैं इंडिया की जमहूरियत के बारे से और ह्यूमन राइट्स के बारे से इंतहाई बायस्ड हैं, ठीक है जी, और अमेरिकन्स को इंडिया का पता ही नहीं है और हमें इसकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई परवाह नहीं है। मतलब ये क्या ऐसी चीज़ है? ये तो मैं समझता हूँ, ठीक है, ये एक बड़ी प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ इस सेंस में है कि एक तरफ आप ये देखते हैं कि प्रोटेस्ट जारी हैं, दूसरी तरफ 3 दिन पहले आप रिपोर्ट निकाल रहे हैं ह्यूमन राइट्स की, और उस ह्यूमन राइट्स के अंदर रिपोर्ट के अंदर आप दुनिया के हर मुल्क को जो है वो लेक्चर दे रहे हैं, हर दुनिया के मुल्क को लेक्चर दे रहे हैं, और उस लेक्चर को आप ये शायद तासुर देना चाहते हैं, तासुर ये देना चाहते हैं कि भैया आपके मुल्क के अंदर जो है वो सिविल राइट्स की लिबर्टीज, सिविल लिबर्टीज़ नहीं है, आपके मुल्क के अंदर जो है वो इंसानी हकूक़ पूरी तरह नहीं है, आपके मुल्क के अंदर जो डेमोक्रेटिक जो आपका नंबर है वो नीचे आ गया, पार्लियामेंट जो है वो परफॉर्म सही नहीं कर रही, जो एथनिक वायलेंस बढ़ गया है, मीडिया की फ्रीडम जो है वो कर्टेल हुई हुई है। मतलब आप दुनिया को तो ये कह रहे हैं। अच्छा, मज़े की बात यह है कि आप ये बातें पाकिस्तान के किसी शख्स से नहीं सुनेंगे, और क्यों नहीं सुनेंगे ये भी एक क्वेश्चन है। अभी 2 दिन पहले एक रिपोर्ट जब ये आई इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से, जिसमें इंडिया का भी जिक्र है, ठीक है, और अब हुआ क्या कि एक तरफ तो इस रिपोर्ट के अंदर जो पाकिस्तान के बारे में थी, पाकिस्तान के मीडिया ने उसे थोड़ा सा डिस्प्ले किया और उसके बाद उसको लिफ्ट नहीं कराई। इंडियंस ने क्या किया, वो भी डिस्प्ले नहीं करते, वो उल्टा क्रिटिसिज्म करते हैं। पाकिस्तान के अंदर ना कोई उस रिपोर्ट को डिस्प्ले करता है, ना कोई उस पर कमेंट करता है, ना कोई उसको हाईलाइट करता है।
इंडिया और जापान जो है वो एनॉमली है, क्योंकि इंडिया और जापान जो है वो डेमोक्रेसीज हैं, लेकिन वो अपने एक प्राउड कल्चर है जो वो ये कहते हैं कि हम वेस्टर्न वर्ल्ड ऑर्डर का हिस्सा नहीं है, क्योंकि उनकी बहुत सारी वैल्यूज जो है वेस्ट से मिलती हैं, जिसकी वजह से वो उसके बेनिफिशियरी भी बहुत हैं। इंडिया के ऊपर अमेरिका उस तरह सैंक्शंस नहीं लगाता जिस तरह रशिया के ऊपर लगाता है या इवन चाइना के ऊपर। Why? Because India is a democracy. India एक डेमोक्रेसी है। आप उसकी निटी ग्रिटी में जाएंगे तो वो तो हर मुल्क की, जापान भी एक डेमोक्रेसी है, लेकिन जापान की भी अपने ट्रेडिशंस है, अपनी उनके अपना एक ज़ाब्ता हयात है। तो बहरहाल इन्होंने ये अमेरिका ने पाबंदियां लगाई और अब अमेरिका ये धमकियां दे रहा है कि हमने आपके ऊपर, अगर आपने ईरान पाइपलाइन लगाई तो हमने आपको पेल देना, हमने आपके ऊपर सैंक्शन लगा देना। पाकिस्तानी हुकूमत जब बड़ी एहतजाज करी कि भाई ये क्या है, हमारे अपने बाहमी ताल्लुकात, वो कह रहे हैं ठीक है आपकी जो फॉरेन अफेयर्स, आप फॉरेन पॉलिसी खुद बनाए, ये हमारा डिसीजन। और जैसे मैंने आपको बताया इसका मतलब इसमें कोई बुरी बात नहीं। अगर Pakistan let's suppose super power होता और अमेरिका एक चौथी पावर होता दुनिया की, और इकोनॉमिकली, मिलिट्री नहीं इकोनॉमिकली, इकोनॉमिक्स वे ही सब कुछ होता है। यही वजह है कि रशिया के ऊपर इतनी पाबंदियां उन्होंने लगाई हुई। ठीक है रशिया सर्वाइव कर रहा है क्योंकि उसके पास बड़े रिसोर्सेज हैं, लेकिन बड़ा मुश्किल है इस वक्त। रशिया की 55% इकोनॉमी है वो अब वॉर इकोनॉमी बन चुकी हुई है, जिसकी वजह से उसकी आउटपुट भी ज्यादा, लेकिन ज्यादा देर कितनी देर सस्टेन होगी who knows. America ने $60 बिलियन अप्रूव कर दिए हैं, जिसमें बहुत बहुत बड़ा हिस्सा यूक्रेन के लिए जाएगा और वही एक छोटा सा हिस्सा है जब रशिया को अगले 1.5-2 साल तक वहां पे बिजी रखेगा। तो ये पावर होती है इकोनॉमिक पावर। हालांकि वेस्ट अगर अपना पूरा जोर लगाए तो रशिया की धज्जियां उड़ जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो एनीवे, जहां तक ईरान और पाकिस्तान की गैस पाइपलाइन की बात है, ईरान ने पाकिस्तान को धमकी लगाई कि हम आपको इंटरनेशनल कोर्ट में ले जाएंगे, वहां पे हम आपको अरबों डॉलर्स का फाइन कर देंगे। उधर से अमेरिका कह रहा है अगर तुमने ये किया तो हमने तुम्हें पेल देना। तो पाकिस्तान बेचारा यही हुआ, जब हम दोगली गेम खेलते हैं, हर तरफ से चौके छक्के मारने की कोशिश करते हैं तो एंड में फुल टॉस पे बोल्ड हो जाते हैं। यही होता है हमारे साथ। तो इस वक्त मोमनों को, हमारे पाकिस्तानियों को ये समझ नहीं आ रही कि America is well within its right to control your foreign policy. या तो अपनी फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट करें इंडिया की तरह, फिर आप जाके किम जोंग उन की भी गोद में बैठ जाएं, कोई बात नहीं, फिर वो आपको नहीं कर सकेंगे। लेकिन अमेरिका जो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहा है बिल्कुल सही कर रहा है। आपको पैसे दिए, आपको असला दिया, आपको इतना अरसा पाला और आप हमारी कैट हम पे ही अटैक, हमारी बिल्ली हम ही से मियाऊं, तो ऐसा हो नहीं सकता। इंडिया, जैसे मैंने आपको बताया, इंडिया के ऊपर इस तरह की धौंस नहीं जमती, लेकिन इंडिया भी एक हद तक आगे जाता है। अभी हमने देखा जो कनाडा में हुआ, जो इन्होंने असैसिनेशंस की, अभी एक गार्डियन की पूरी रिपोर्ट छपी कि इंडिया ने अब कहा नहीं भाई अब हमने ये काम नहीं करना। इंडिया या जो भी उनके रोग एलिमेंट्स है जिन्होंने भी, उन्होंने कहा ये काम नहीं करना, क्योंकि सर्टन रेड लाइंस होती हैं you can not cross. लेकिन वो वेस्ट की धौंस में नहीं आते क्योंकि उनके पास पावर है। बोइंग का उन्होंने इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिया है और इतना एक्सचेंज होता है IT के स्पेशलिस्ट का वगैरह वगैरह। सो इंडिया की एक स्वे है, लेकिन India still at the base of it is a democracy, जिसकी वजह से इंडिया को देख के ये नहीं लगता कि इंडिया भूटान को खा जाएगा या अपने साथ बांग्लादेश को खा जाएगा या छोटे छोटे मुल्कों को खा जाएगा। इंडिया के साथ ये मसला नहीं है। चाइना के साथ ताइवान का मसला, चाइना के साथ हांगकांग का मसला था, हांगकांग का भी सिचुएशन आगे बढ़ रही है, वो ताइवान का मसला है, और चाइना के मेरा ख्याल कोई 8 मुल्कों के साथ टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स हैं और उसके अपना एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर लाने के इंटरेस्ट है। इंडिया की तरफ से इस तरह की बहस नहीं आती, इस वजह से वेस्ट भी इंडिया के ऊपर इतना सख्ती नहीं करता और वो एक म्यूचुअल बेनिफिट का रिलेशनशिप है।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने पाकिस्तानी पत्रकार कमर चीमा को यहाँ पर सुना है और वो इसी बात को एनालाइज कर रहे हैं कि जिस प्रकार से अमेरिका जो है ना किसी भी प्रकार की रिपोर्ट निकालता है और पूरी दुनिया को लेक्चर देता है कि आपको ये नहीं ये करना चाहिए, ये नहीं वो करना चाहिए, लेकिन भारत एक ऐसा देश है जो अमेरिका को पूरी तरीके से स्नब कर देता है। किसी भी प्रकार की अगर कोई रिपोर्ट आती है तो भारत उसके खिलाफ, अगर वो सही है तो ठीक है, अगर गलत है तो भारत उसके खिलाफ बात करता है और अमेरिका को उसकी जगह बताता है कि भैया अपने घर में क्या हो रहा है पहले आप वो देखिए, दुनिया को लेक्चर आप बाद में देना। तो इस बात को लेकर ना पाकिस्तानी ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि उनको पता है पाकिस्तान तो बेचारा कुछ कह भी नहीं सकता, कुछ कर भी नहीं सकता है, क्योंकि अमेरिका से डॉलर मिलते हैं, उसी की वजह से पाकिस्तान चल रहा है। अगर वो कुछ बोलेगा तो फिर वो दुकान भी बंद हो जाएगी। तो इनको जो है ना, जब भारत कुछ ऐसा कदम उठाता है तो इनको काफ़ी ज़्यादा खुशी मिलती है। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।